कुछ पॉर्णिंग स्टुडेंट सावर्यूं कैसे हो उमेद जड़ता हूं अच्छे होंगे आप लोग लास्ट क्लास में हम लोगों ने पढ़ाता कि इंपेरिकल फोर्मूला क्या होता है तो आज ही क्लास जो हमाई रहेगी इंपेरिकल फोर्मूला की कैल्कुलेशन पर रह की क्लास में कैसे कार होगे हम लोगों ने लास्ट क्लास में पर्संटेज अगर मुझे यह परसंटेज गीवन है तो आप मुझे उसका इंपरिकल फोर्मुला बत दिए तो इस किस्टर को सोल करने के लिए सबसे पहले हम लोग इस परकार से टेबल के अंदर हम सबसे पहले उस एलिमेंट जो गीवन एलिमेंट हमके सिंबल्स नोट करेंगे उसके अब अपने पास यहाँ पर गीवन मास की रेट क्या दी हुई अपने को परसंटेज दी हुई है तो हम लोग अब इसे प्लिकते हैं परसंटेज दीवाइड बयुक्त यह भी तु सकता है कलिर है और नेक्स्ट जो हमारे पास यहाँ सी इल्का मॉल्स आएगे उन मॉल्स के अंदर से जो सबसे कम मॉल्स होगे जिसके अब सबसे सबसे कम और किसके हैं यह सबसे कम और इसको अगर मैं क्या करता हूँ सभी से डिवाइड कर देता हूँ तो मेरे पास एक मॉलर रेशियो आता है मतलब आप लोगों को तो सबसे पहले मैंने क्या किया सबसे पहले में लिया दूसरा फिर संफर लिया तीसरा फिर को लिया ओक्सिजन लिया कि अपको को इनका मास परसंटेज हमें दिया हुआ है यह इनका मास परसंटेज रगा सबसे क्या क्या मॉल्स निकाल लें थे तो मोल्स के लिए परसंटेज आपों मोलर मास तो इसको भी 1.266 आपॉन 1.266 से डिवाइड करूगा इसको 1.897 को 1.266 से डिवाइड करूगा तो डिवाइड करने पर मेरे पास यह रजल्ट आता है कि लिए आपनों को और इस रजल्ट को मैं किसमें करता हूं सिंपल और रेशियो के अंदर तो कैसे कल्कुलेट गए अगर मैं सभी को 2 से मल्टिप्लाई का देता हूं तो मेरे पास क्या आएगा सिंपल लेस्ट होल नंबर रेशियो आएगा क्लियर है और जब मुझे पता चले है सोडियम का कितना है रेशियो टू सनुफर का कितना है टू ओकजिंगा कितना है फिरी इस परकार सिंपल नहीं सकते हैं कि यह जो फॉर्मुला बनेगा N-A2 S2O3 is an empirical formula of given percentage composition यह जो percentage composition दी वह है इस base में iska empirical formula यह वाला और general empirical formula मैंने कली क्लास में भी आप लोगों बताया जाए क्या explain करता है It explains only the ratio of element at atom in given compound So, आम लोग एक क्युश्टन और कर ले देशी के ऊपर Basically, फिर आम लोग देखते हैं आगे की तरफ तो आप लोगों को यह चीज़ समझ में आई ना So, this one is the next question क्या है क्युश्टन ज़रा देखिए 2.746 ग्राप ओफ एक कंपाउंड गेव और अनलेसस एक टूटल पंपाउंड़ जिसका बेटेश 2.746 ग्राम जब एक उसका अनलेसस किया तो मैंने देखा कि 1.94 ग्राम ये तो गारे पास क्या है Ciao आरे और 0.268 ग्राम ये मेह पास क्या है सिलफर है क्लियर है और दूसरा है 0.538 ग्राम यह मेरे पास क्या है oxygen है तो calculate the empirical formula आपको उसका empirical formula बताना है और आप लोगों को silver, sulfur और oxygen का atomic mass गीवन है क्लियर है तो आप लोगों को मैं पहले ही बता चुका हूँ कि किस पर कासे calculate करते हैं आप लोग की empirical formula सबसे पहले मैंने क्या लिखा सभी का symbol लिखा एजी एस और और सिल्वर का sulfur का और किसका oxygen का symbol लिखा उसके बाद आप लोगों ने देखा कि यहाँ पर अब की बार आपको mass percentage ना देखा only mass दिया गया है in grams तो शिल्वर का mass कितना किया है 1.94 ग्राम सफर का 0.268 ग्रैम और oxygen का 0.538 ग्रैम अब आप लोगों को एक तो आट ग्राम ठीक है यहाँ पर 32 और oxygen का आपको पता कितना होता है 16 अब मैंने क्या क्या मोल्स निकाले तो मोल्स आपको पता है गीवन मास अब और किस से निकालें इन मोल्स के अंदर जो सबसे छोटा है जिसकी नंबर सबसे छोटा है उस से वह जो नंबर सबसे चोटा है उसको हम सबसे डिवाइड पर हूं किसे किस से कर incentiv ँगा तो मांखो ये सबसे चोटा नंबर है तो मैं क्या करता हूं 0.0719 को डिवाइड करता हूं गर इसे 8.375 इं नमबर इसे मैं, इंटू 10 देश टू पावर 3, माइनस का 3 है ने, इंटू 10 देश टू पावर माइनस का 3, और इसको किसे करूगा, 0.0336 divided by 8.375, इंटू 10 देश टू पावर माइनस 3, मैं जो नमबर सबसे छोटा है, उसको डिवाइट करूगा, या उससे सभी को डिवाइट करूगा, clear आपको लोगो, तो जैसे देखो, यह सबसे छोटा नमबर था, माइनस 10 देश टू पावर माइनस 3 में इसकी वैलू, तो इससे भी मैं इसको डिवाइट करता हूँ, तो मेरे पास एक नमबर आता है, इक रेश यो आता है, 2.121 और 4.01, अब यह अपना होल नमब में नहीं है, मुझे यह रेश यह रेश यो किसमें होल नमबर में, तो नियर ली सेम होते है किसके 2,1 और 4 के, clear रहे, तो मेरे पास जो सिंप्लेस्ट होल नमबर रेश रहेगा, 2,1,4, clear रहे, तो अभी हाँ पर मेरे पास AG कितना है, कितना रेश यह रेश यह चीगा, 2, sulfur का कितना है, 1, मेरे पास यहाँ पर oxygen का कितना है, 4, तो इस वज़े से मैं कह सकता हूं कि यह हमारा क्या नहलाएगा, AG2SO4 is an empirical formula, clear आप लोगों को empirical formula के लिए questions दिये जाएंगे, clear है तो आपको उन questions को solve करना है, okay, thank you.